की शुरुआत में एक रिसर्च सेंटर दिखाया गया है। वहाँ एक लड़की दिखाई देती है जिसका नाम एलिजाबेथ था। इस शोध केंद्र में उनका यह पहला दिन था। वह पेशे से नर्स थी। अब उसका परिचय डॉक्टर वेस्ट से होता है। डॉक्टर वेस्ट पूरे शोध केंद्र एलिजाबेथ को दिखाता है और डॉक्टर वेस्ट उसे बताता है, हमारा पहला विषय जो अभी तक उसके होश में नहीं है, वह आने वाले 24 घंटों में पुनर्जीवित हो जाएगा। आपको उसे हमेशा के लिए प्रसन्न करने के साथ हर कोण से उसकी देखभाल करनी होगी। तो एलिजाबेथ डॉक्टर वेस्ट द्वारा दिए गए सभी निर्देशों से सहमत है। फिर फिल्म की कहानी अतीत में चली जाती है। साल 2015 की बात है। एक चरित्र मार्क अतीत में देखा जाता है जहां उसका डॉक्टर उसे सूचित करता है कि वह कैंसर से पीड़ित हैं और अंतिम चरण में हैं। अब उसके पास जीवित रहने के लिए केवल एक वर्ष है। यह सुनकर मार्क बहुत हैरान होता है। मार्क दिखाई देता है जो अपनी खड़ी कार के साथ सड़क पर खड़ा था। तभी मार्क का दोस्त वहां आता है जिसे हाल ही में उसकी हालत के बारे में पता चला था। वह उसे गले लगाते हुए कहती है, वह उसके बिना नहीं रह पाएगी। इसलिए वह मार्क को खुश करने के लिए अपने सभी दोस्तों के साथ एक डिनर पार्टी की व्यवस्था करती है। लेकिन मार्क को कुछ भी प्रभावित नहीं कर रहा था। वह जाग गया और वह अपना टैबलेट लेने के लिए अपने कमरे में चला जाता है। अब मार्क वापस लौटता है। वापस लौटकर वह अपने सभी दोस्तों को सात साल पहले लिखा एक लेख दिखाता है। वह दिखाता है कि कुछ वैज्ञानिकों ने एक जैव कृत्रिम हृदय बनाया था। उस लेख में लिखा था कि वे इंसानों पर अगला प्रयोग करेंगे, जिसके द्वारा मानव अंगों का निर्माण किया जा सकता है। अब मार्क को अब लंबा जीना है, तो वह यह तय करता है कि वह अपनी सारी संपत्ति बेचकर फ्रोजन क्रायोस्टेसिस में चले जाएंगे। इसके बाद वह अपने भविष्य में जागेगा, तो भविष्य के वैज्ञानिक उसे पुनर्जीवित कर सकते हैं। वे उसे एक बार फिर से तकनीक की मदद से पुनर्जीवित कर पाएंगे, जो आने वाले समय में और भी उन्नत होगा। दूसरी ओर नाओमी मार्क के निर्णय से बिल्कुल भी संतुष्ट नहीं है। वह चाहती थी कि मार्क डॉक्टर द्वारा अपना इलाज जारी रखे। इस पर मार्क बताता है, मेरे पिता भी कैंसर की बीमारी से पीड़ित थे। उसका भी चिकित्सक से इलाज चल रहा था। इसके बावजूद वह नहीं बचा और मैं उसकी तरह मरना नहीं चाहता। इस पर उनका एक दोस्त कहता है, आपकी मृत्यु के बाद डॉक्टर भी आपको इस प्रक्रिया से गुजर सकते हैं। अब मार्क ने भी इस बारे में एक विचार सोचा था। वह कहता है, वह खुद को मार डालेगा। इससे डॉक्टरों को मिलेगा कानूनी अधिकार उसके शरीर को क्रायोस्टेसिस में डालने के लिए। फिर इसे भविष्य में फिर से दिखाया जाता है, जहां डॉक्टर वेस्ट अपनी तकनीक से मानव शरीर का निर्माण कर रहे थे। इस समय के बाद जब डॉक्टर वेस्ट ने अपनी तकनीक से एक आदमी बनाया था, उसकी आंखें खुलने की प्रक्रिया में दिखाई देती हैं। यहाँ पता चलता है यह आदमी कोई और नहीं बल्कि मार्क है, जिसे डॉक्टरों ने उसकी कोशिकाओं को पुनः उत्पन्न करते हुए पुराने से नए शरीर में स्थानांतरित कर दिया है।
उसे पुनर्जीवित करने के लिए ठीक उसी तरह जैसे नवजात शिशु के साथ गर्भनाल चिपकी होती है। अब मार्क के पेट पर बच्चे की तरह फंसा हुआ गर्भनाल भी था, जिसके माध्यम से मार्क को भोजन की आपूर्ति की जा सकती है। अगर यह रस्सी जैसा पाइप उसके शरीर से अलग हो जाए, तब वह कुछ ही घंटे जीवित रहेगा। बाद में वहां डॉक्टरों द्वारा मार्क को एक उपकरण दिया जाता है, तो वे इसमें उसकी पिछली यादों को बहाल कर सकते हैं, जिसे डॉक्टर पूरी दुनिया के सामने दिखाना चाहते थे, क्योंकि मार्क वह इंसान था जिसे पुनर्जीवित किया गया था। फिल्म की शुरुआत में नर्स एलिजाबेथ को भी देखा गया था। अब उसे सौ दिनों तक मार्क की देखभाल करनी है। अब मार्क को सौ दिन एक ही कमरे में रहना है। इस तरह धीरे धीरे दिन बीत जाते हैं। मार्क की हालत में सुधार हो रहा था, लेकिन मार्क अपने अकेले होने के कारण अकेलापन महसूस करता था। अब वह अपने पिछले जीवन को याद कर रहा था, वह समय जो नाओमी के साथ गुजरा, उनके आनंद का समय और उनके दोस्तों के साथ पार्टियां। मार्क ने अपने भविष्य के बारे में सोचा था कि उसका जीवन कितना अच्छा होगा, लेकिन उसके भविष्य में ऐसा कुछ नहीं हो रहा था। दरअसल चलने के लिए वह किसी का भी सहारा महसूस कर रहे थे। इस तरह धीरे धीरे समय बीतता जाता है। उसके सौ दिन पूरे होते हैं और डॉक्टर वेस्ट इस खुशी का जश्न मनाने के लिए अपनी पूरी टीम को मार्क में लाता है। मार्क को एक पुराना बक्सा भी दिया गया है जहां उसकी पुरानी चीजें रखी गई थी। अब मार्क अपनी सारी पुरानी यादों को समेटे हुए उन्हें याद कर रहा था। नाओमी का एक पत्र यहाँ भी मिलता है। वह वह पत्र एलिजाबेथ को पढ़ने के लिए देता है। वह इसे उसके लिए पढ़ती है जहां यह नाओमी द्वारा लिखा गया था। वह उसके साथ गहरे प्यार में है। मार्क अपनी नींद में था, लेकिन नाओमी की हालत उसके बिना सबसे खराब हो गई है। जब नाओमी 50 वर्ष की आयु में पहुंची थी, तब उसने अपने शरीर को क्रायोस्टेसिस में फ्रीज करने का भी फैसला किया था, जिसके माध्यम से वह मार्क के साथ अपने जीवन को फिर से शुरू करना चाहती थी। नाओमी के पत्र के पत्र के बयानों को सुनकर वह बहुत दुखी हो जाता है। वह सोचता है, वह कितना स्वार्थी था। अब वह डॉक्टर से अनुरोध करता है और वह उस स्थान पर चला जाता है जहां नाओमी का शव रखा गया था। मार्क ने डॉक्टर से निवेदन करना शुरू किया, नाओमी को पहले की तरह पुनर्जीवित करें, जैसा कि उसे पुनर्जीवित किया गया था। लेकिन डॉक्टरों ने ऐसा करने से मना किया है। डॉक्टर ने उसे बताया, जब उन्होंने नाओमी के शरीर को क्रायोस्टेसिस में डाल दिया था, तब उसका शरीर और कमजोर हो गया था, इसलिए वे अपनी तकनीक की मदद से उसके शरीर को फिर से जीवित नहीं कर सकते। यह सुनकर मार्क नाओमी की इस हालत का दोष उस पर मर रहा था। वह अधिक दुखी है। ऐसे में उसकी हालत और खराब हो जाती है। अब वहां के सभी डॉक्टर वहां मार्क के बदलते व्यवहार को देख रहे थे और वे इस पर चर्चा कर रहे थे। एलिजाबेथ डॉक्टरों को सुझाव देता है, उन्हें मार्क को अनुसंधान केंद्र छोड़ने की अनुमति देनी चाहिए। वह नाओमी को भूल सकता है बाहरी दुनिया को देखकर। लेकिन डॉक्टर्स जवाब देते हैं, मार्क को थोड़ा वक्त देना होगा।
तो हो सकता है वो खुद की मदद से नाओमी की यादों से बाहर निकले। लेकिन एलिजाबेथ भी किसी तरह मार्क की ओर आकर्षित हो रही थी और वह उसकी बहुत देखभाल कर रही थी। एक दिन मार्क डॉक्टर वेस्ट के जाने के बाद उनके कमरे की चाबियों की चाबी चुरा लेता है। अपने कमरे में जाने पर उन्हें डॉक्टर वेस्ट के दिमागी पाठक उपकरण का पता चलता है। जब वह अपना उपकरण उसके साथ चिपका देता है, तब उसे डॉक्टर वेस्ट की पुरानी यादें और अपने जीवन में किए गए सभी प्रयोग दिखाई देने लगते हैं। और यहाँ मार्क को पता चलता है कि डॉक्टर वेस्ट ने पहले भी लोगों पर कई प्रयोग किए थे, लेकिन डॉक्टर वेस्ट के सारे प्रयोग फ्लॉप हो गए थे। डॉक्टर वेस्ट ने इंसानों को पुनर्जीवित किया था, लेकिन उनके शरीर में काफी कमजोरी थी। इसके कारण वे विषय मृत हो गए थे। सौभाग्य से मार्क पर किए गए प्रयोग को सफलता मिली और उसे कोई नुकसान नहीं हुआ था। मार्क डॉक्टर वेस्ट से मिलने आता है और वह उससे कहता है, वहां आकर आप सभी विषयों की मौतों के लिए जिम्मेदार हैं जिन पर डॉक्टर वेस्ट ने सारे प्रयोग किए थे। डॉक्टर वेस्ट अपनी सभी गलतियों को स्वीकार करता है। मार्क एक समय के बाद फिर से नाओमी के क्रायोस्टेसिस कक्ष में चला जाता है। एलिजाबेथ भी वहां पहुंचता है। मार्क उसे अपनी पुरानी यादों के बारे में बताता है। क्रायोस्टेसिस में जाने से पहले उन्होंने कैसे अपनी जान ले ली थी और उसने जहर खा लिया था। वह आगे उससे कहता है, उसने अपने भावी जीवन के बारे में ऐसा कभी नहीं सोचा था जैसे उसका यह भावी जीवन चल रहा था, और उन्हें जो जीवन प्रदान किया गया है वह उनके पिछले जीवन से बिल्कुल अनोखा है। अब वह एलिजाबेथ से मदद मांगता है ताकि वह अपनी जान लेने के बाद इस दर्द से छुटकारा पा सके, लेकिन एलिजाबेथ उसे रोते हुए मना करती है क्योंकि एलिजाबेथ भी किसी तरह मार्क से प्यार करने लगी थी। जब मार्क अपने कमरे में वापस आता है, फिर एलिजाबेथ भी उसके पास आकर उसे गले लगा लेती है और वह इसके साथ अपने कान में उस दवा का नाम भी बता देती है। इसे लेते हुए वह एक सहज मृत्यु लेगा। अब मार्क अनुसंधान संस्थान की प्रयोगशाला में जाता है और वह उस जगह पर एलिजाबेथ की बताई गई दवा की खोज करने लगता है। वह अपना फ्लैशबैक देखता है क्योंकि वह उस जहरीली दवा को लेने जा रहा है जहां उसने जहर खाकर अपनी जीवन लीला भी समाप्त कर ली थी। वह उस बोतल को लेता है और फिर से नाओमी के क्रायोस्टेसिस कक्ष में आता है। वह अपनी सारी यादों को याद करते हुए उस जहरीली दवा का सेवन करता है। वह क्रायोस्टेसिस चैम्बर का कनेक्शन भी काट देता है। तो नाओमी भी इन व्यर्थ प्रयोगों का हिस्सा बन जाएगी यदि उसे पुनर्जीवित किया जाता है।
अब वह उसी जगह बैठे अपनी मृत्यु का इंतजार कर रहा था। इसके बाद इसे फिल्म के अंत में दिखाया जाता है। मौत से पहले सभी डॉक्टर थे जब उसने अपनी आंखें खोली। डॉक्टर वेस्ट उससे कहता है, आपने कैंसर की बीमारी से अपनी जान नहीं गंवाई थी, तो तुमने जहर खाकर अपनी जान ले ली अपने दूसरे जीवन के लिए, तो अब अपना दूसरा जीवन खराब मत करो। वैज्ञानिक तकनीक ने आपको जीवित रहने का एक और मौका दिया था और आप इस मौके को बर्बाद नहीं कर सकते। और फिल्म इसी सीन पर यही खत्म होती है।